हेलो एवरिवन कैसे हैं आप सब आप सभी का एक बाब फिर से मेरे चैनल हलचल इन बॉलिवुट पर स्वागत है अक्सर ये देखा गया है कि किसी सक्सेस्फुल एक्टर के बच्चों में बेटे ही उनके काम को आगे बढ़ाते हैं या आगे आपाते हैं लेकिन जॉनी लिवर के केस में जॉनी लिवर की बेटी जैमी लिवर उनके बेटे जेसी लिवर से ज्यादा पॉपलर और नून है पर जेसी लीवर के पीछे रह जाने की एक खास वज़ा है और इस वज़ा ने एक बार जॉनी लीवर की जिन्दगी ही पलट कर रग दी थी इस वज़ा को बताने के साथ-साथ इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगी कि जानी लिवर के बेटे जेसी का रुत्रिक रोशन से काफी खास, पुराना और गहरा रिष्टा है जानी लिवर की बेटी जैमी लिवर को तो आप अकसर लोगों की मिमिक्री करते हुए या कॉमेडी करते हुए देखते होंगे लेकिन उन वीडियो में कभी-कभी उनके बेटे जेसी लिवर भी नजर आते हैं लोग जेसी लीवर के बारे में कम ही जानते हैं क्योंकि ना तो कहीं वो अपने पिता की तरह कॉमेडी करते नजर आते हैं और ना ही अपने बहन की तरह मिमिक्री करते हैं। इन दोनों के उलट उनकी परसनालिटी काफी अलग है। 31 साल के जेसी लीवर अपने सिक्स पैक एप्स और फिटनेस के कारण मॉडलिंग और अड़र्टाइजमेंट में ज़्यादा एक्टिव हैं। पर आप जिस सिक्स पैक वाले जेसी लीवर को देख रहे हैं वो हमेशा से ऐसे नहीं थे। बलकि वो एक गंभीर बिमारी से गुज़ा चुके हैं जिसमें जान बचने की गुणजाईस बेहद ही कम होती है। आप यह जानकर चौक जाएंगे कि जेसी लीवर जब 10 साल के थे तब उन्हें गले का कैंसर हो गया था। एक ऐसे पिता जो की कॉमेडी करके अपना गुजारा करते थे उनके लिए ऐसे वक्त में परदे पर आपको हसाना कितना मुश्किल होता होगा आप खुद ही सोच सकते हैं। पूरी दुनिया ही पलट करक दी और मैं यह भूली गया था कि कॉमेडी कैसे करते हैं। उस साल मैंने सिर्फ एक फिल्म और एक शो में काम किया था। मैंने फाइनशिल क्राइसिस से जूजना बहतर समझा लेकिन कोई ऐसा काम मैं नहीं करना चाहता था जिससे मेरे काम की वैल्यू कम हो। जेसी लिवर को परिवार का पूरा सपोर्ट मिला और वो इतनी कम उम्र में भी कैंसर से उबर पाए। लेकिन बारवी पास करने के बाद वो आगे पढ़ना नहीं चाहते थे। जानी लिवर भी अपने बेटे के मुँँ में इतना पर चुके थे कि वो उनकी हर बात मान लेते थे। लेकिन अपनी बेहन जेमे के समझाने पर जेसी ने ना केवर ग्राजूशन किया बलकि उन्होंने विदेश जाकर HR मेनेजमेंट में पोस्ट ग्राजूशन भी किया। पहुआ है कर रहे थे तो उन्हें रेलाइज हुआ कि वह एक्टिंग से प्यार तो करते हैं लेकिन वह अपने पिता की तरह नहीं बनना चाहते। में देखा होगा चलिए जब वाव मूवी की बात आही गई तो मैं आपको रित्रिक रोशन से उनके कनेक्शन के बारे में बता देती हूं आपने कभी खुशी कभी गम मूवी तो देखी होगी और उसका वो एक छोटा सा बच्चा तो आपको याद ही होगा जो रित्रिक रित्रिक रोशन के ये सवाल पूछने पर कि अंजली और राहुल कहां गए थे उसने ये जवाब दिया था कि चुप मैं बताता हूं हल्दी राम का थोड़ा खिसका है वो लंडन गए हैं एक दिन मैं भी लंडन जाओंगा उस बच्चे के किरदाय में जेसी लीवर थे कमा किया था उसके बाद जेसी लीवर जब 29 साल के हो गया तब 18 साल बाद फिर से उन्होंने रित्रिक रोशन के साथ वार मुवी में काम किया इस फिल्म में उनका अंदाज और टशन दोनों ही अलग था इस फिल्म में वो सिक्स पैक एप्स के साथ एक्शन करते नजर आए शू कराबा बवन इरानी के साथ वो एक तेल के एड में भी नजर आएं जैसे सिनेमा में उतने अक्टिव तो नहीं है लेकिन वो इंस्ट्रागाम पर बेहद अक्टिव हैं उनके इंस्ट्रागाम पर एक लंबी चौरी फैन फॉलोइंग है उमीद यह है कि जल्दी वो अपने बेहन और पिता से अलग एक पहचान बना लेंगे और आपको एक नया जेसी लीवर देखने को मिलेगा आज के लिए बस इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है इसे लाइक और शेर करें चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वैक्सिन जरूर लगवाएं Thank you so much